दोस्तों आज इस वीडियो के अंदर हम आपको बताएंगे, आज इस वीडियो के अंदर हम आपको सिखाएंगे, अगर आप अपने google account को, अपने email आईडी को आप रिकवर करना चाहते हैं और आपके पास ना ही password है और ना आपके पास mobile number और ना आपके पास email आईडी है, तो कैसे आप अपने google account को आप रिकवर कर पाएंगे और उसमें आपने अपना रिकवरी email आईडी या phone number भी आपने ऐड नहीं किया है या आपका उसमें ऐड है तो वो आपके पास phone number नहीं है। तो इस वीडियो के अंदर हम आपको डिटेल्स में स्टेप बाय स्टेप हम आपको बताने वाले हैं। तो सबसे पहले आपको क्या करना है कि आपको अपने फ़ोन में gmail open कर लेना है। जैसे आप gmail को ओपन करते हैं या आप यहाँ से बैक आ जाएंगे, बैक आने के बाद आपको फ़ोन में प्ले स्टोर को ओपन कर लेना है। प्ले स्टोर ओपन करने के बाद इस तरीके से आपका प्ले स्टोर ओपन हो जाएगा। यहाँ पर थोड़ा सा आप वेट करेंगे, उसके बाद आपके सामने कुछ इस तरीके से पेज आएगा। अब यहाँ पर अपने gmail पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर आपको अपने देखने को मिल जाएगा, इस एरो पर आपको क्लिक करना है। जब आप इस एरो पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर आपका देखने को मिलेगा ऐड अनदर अकाउंट, आप इस पर क्लिक करेंगे। जब आप इस पर क्लिक करते हैं थोड़ा सा आपको वेट करना होता है। हम आपको बताएंगे यहाँ पर आपको कुछ प्रयास करना है, हो सकता है कि आपका google account यहाँ से रिकवर हो जाए। तो हमारे सामने एक नया पेज आ जाएगा कुछ इस तरीके से। अब यहाँ पर आपको अपना email आईडी डाल देना है और या दोस्तों आप यहाँ पर अपना phone number भी डाल सकते हैं। अगर आपको email आईडी पता है तो email आईडी डालेंगे, अगर आपको पता है कि हमने इस phone number से बनाया था तो अपना यहाँ पर mobile number डालेंगे और mobile number अगर आपको पता है तो आसानी से आप रिकवर कर पाएंगे और उसी mobile number पर आपके पास ओटीपी आएगा। तो हमें mobile number नहीं पता है तो हम यहाँ पर अपना email आईडी डाल देते हैं। जैसे कि हम यहाँ पर अपना email आईडी डाल देते हैं, उसके बाद बताते हैं कि आखिरकार क्या आपको करना पड़ेगा। तो जैसे कि मैंने यहाँ पर अपना mobile number यानी कि मैंने अपना email आईडी डाल दिया है। उसके बाद नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे। जब यहाँ से आप नेक्स्ट पर क्लिक करते हैं आपके सामने इस तरीके से पेज आएगा। यहाँ पर आपको देखने को मिल जाता है एंटर योर password, आपको यहाँ पर मिल जाता है फॉरगेट password, आप इस पर क्लिक करेंगे। जब आप इस पर क्लिक करते हैं थोड़ा सा वेट करेंगे, आपके सामने इस तरीके से पेज आएगा। अब यहाँ पर आपको एक नंबर दिखा दिया जाएगा। अगर आपके email आईडी पर आपका mobile number लगा होगा तो यहाँ पर आपका mobile number देखने को मिल जाएगा। अगर यह mobile number आपके पास है या आपके किसी भी दोस्त के पास है या किसी भी आपके पास भैया के पास है तो आप इसी नंबर को देख लेंगे और इसमें एक कोड जाएगा, वो कोड आपको यहाँ पर डालना होगा। तो टेस्ट पर क्लिक करेंगे या आप कॉल पर क्लिक करेंगे तो आपका वहाँ पर एक कोड जाएगा, वो कोड आपको यहाँ पर डालना होगा और आसानी से आप अपने अकाउंट को रिकवर कर पाएंगे। अगर आपका यहाँ पर हो सकता है कि आपके पास ये mobile number ना हो और आपको पता भी नहीं है ये कि mobile number किसका है, तब यहाँ से आपको करना क्या है कि do not have my phone पर आपको क्लिक कर देना है। जब इस पर क्लिक करेंगे अब हो सकता है कि आपके सामने एक नेक्स्ट पेज आ जाए जहां से आप अपने password को आप रीसेट कर पाएँ। अगर आपके सामने कुछ इस तरीके से पेज आ जाता है और यहां पर आपको मिल जाता है ट्राई अगेन, अगर आप ट्राई अगेन पर क्लिक करेंगे तो फिर से आपके सामने वही पेज आता है। तब यहाँ पर आपको क्या करना है, तो आप अपने फ़ोन में आपको ब्राउजर को ओपन करना है। जब यहाँ पर आप कोई भी एक ब्राउजर ओपन करेंगे, जैसे कि हम यहाँ पर ओपन कर चुके हैं, हम यहाँ से बैक आते हैं और यहाँ पर आपको क्या सर्च करना है, तो यहाँ पर हम बैक आते हैं। बैक आने के बाद यहाँ पर आपको सर्च करना होगा google account डिसेबल। तो हम यहाँ पर सर्च करते हैं गूगल उसके बाद अकाउंट और उसके बाद आपको यहाँ पर सर्च करना है डिसेबल। तो हम यहाँ पर सर्च करेंगे डिसेबल्ड। जैसे आप यहाँ पर सर्च पर क्लिक करते हैं आपके सामने इस तरीके से पेज आएगा। यहाँ पर आपको सर्च करना है, देखने को मिल जाएगा your Google account is disable Google help. आप इस पर क्लिक करेंगे। जब इस आप पोस्ट पर क्लिक करते हैं उसके बाद आपके सामने इस तरीके से पेज आ जाएगा। यहाँ पर आपको कुछ स्टेप बताए जाएंगे जिन्हें फॉलो करके अपने अकाउंट को आप लॉगिन कर सकते हैं। नहीं तो आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिल जाता है फिल आउट दिस फॉर्म, तो आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपके सामने एक फॉर्म निकल के आ जाएगा। अब यहाँ पर आपको अपनी डिटेल्स आपको फिलअप करना होता है। जैसे कि यहाँ पर आपको मिल जाता है, देखने को मिलेगा एस, तो यहाँ पर आपको एस कर देना है। जैसे आप यहाँ पर एस करेंगे अब यहाँ पर आ जाता है, यहाँ पर आ जाता है email address use to sign in your Google account. यहाँ पर आपको अपना वो email आईडी डाल देना है जो आपका email आईडी लॉगिन नहीं हो रहा है। तो जैसे हम क्लिक करेंगे यहाँ पर हम अपना वही email आईडी डाल देते हैं जो हमारा यहाँ पर लॉगिन नहीं होता है। तो मैंने यहाँ पर अपना email आईडी डाल दिया है जैसा कि आप देख सकते हैं। और यहाँ पर आपको अपना एक नया email आईडी डालना है, यानी कि यहाँ पर आपको अपना वो email आईडी डालना है जो आपके मोबाइल में लॉगिन है, ताकि आपके पास गूगल की टीम इस email आईडी पर यहाँ पर कांटेक्ट करे और इसी email आईडी पर आपके पास मैसेज आएगा जहाँ से आप अपने इस email आईडी का password चेंज कर सकते हैं। तो यहाँ पर आपको अच्छे से एक नया email आईडी डालना है जो आपके फ़ोन में लॉगिन हो। उसके बाद यहाँ पर आ जाता है let us know if have any there helpful information. तो यहाँ पर आपको कोई भी एक अपना रीजन सेलेक्ट कर देना है, यानी कि लिख देना है कि जैसे कि हमारा सर हमारा यहाँ पर google account डिसेबल हो गया है, सर हमारा google account लॉगिन नहीं हो रहा है। आप यहाँ पर कुछ भी लिखना चाहते हैं आसानी से लिखेंगे और उसे आप इंग्लिश में ट्रांसलेट करके यहाँ पर आप डाल देंगे। उसके बाद यहाँ पर आपको आ जाता है सबमिट का ऑप्शन और इस सबमिट के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। सबमिट के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद जो आपने email आईडी यहाँ पर दिया है, जो आपने एक नया email आईडी दिया है, उसी email आईडी पर आपके पास गूगल की टीम आपसे संपर्क करेगी। और अगर आपका यहाँ पर google account recover करने के लिए अभी आपका एक्टिव हो सकेगा तो आपके पास एक मैसेज भी आएगा और उसमें आपको लिंक दिया जाएगा गूगल की टीम के द्वारा, जहां पर आप क्लिक करके अपने पुराने वाले आईडी को आप रिकवर पर कर पाएंगे और password एक नया बना पाएंगे। तो ये प्रोसेस होने में आपका सात दिन का समय लगता है, यानी कि एक या दो दिन के बाद आपके पास रिप्लाई आएगा और उसके बाद आप अपने अकाउंट को आप रिकवर कर पाएंगे। तो एक सप्ताह के अंदर आपका पुराना अकाउंट रिकवर हो जाएगा। तो ये प्रोसेस होता है, अगर आप इसे अप्लाई करते हैं तो आपका पुराना से पुराना google account recover हो जाएगा। आपका mobile number, email आईडी कुछ भी यहाँ पर नहीं पड़ेगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। इस वीडियो के लिए इतना ही और वीडियो पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।